चलिए आज हम बनाएंगे एक कप सूजी से ढेर सारा पेड़ा मिठाई जो एकदम रस से भरा हुआ है। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करिएगा। एक भगोने में दो कटोरी मैं शक्कर डाल दी हूँ। इसी कटोरी से तीन कटोरी इसमें हम पानी डालेंगे। छः से सात कुटी हुई इलायची डाल देते हैं। चाशनी को हम रख देते हैं साइड में पकने के लिए। हमें एक तार की चाशनी बनाना है। चलिए आगे की रेसिपी शुरू करते हैं। कढ़ाई में आधा लीटर दूध डाल देते हैं। दूध को हम उबाल आने देते हैं। दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दूध में अच्छे से उबाला गया है। एक कटोरी मोटा वाला सूजी डाल देते हैं। अच्छे से इसे हम मिक्स कर देते हैं। तो ये देखिए सूजी और दूध अच्छे से मिक्स हो गया है। दूध अच्छे से सोख लिया है सूजी में। ढककर इसे हम एक मिनट के लिए छोड़ देते हैं। गैस को मैं बंद कर दी हूँ। ये देखिए एक मिनट हो गया है, सूजी अच्छे से फूल गया है। तो अब हम इन सभी सूजी को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए सभी सूजी को मैं निकाल ली हूँ प्लेट में। हाथ में मैं हल्का सा घी लगाई हूँ। इसे अच्छे से मसल लेते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर अच्छे से मसल के चिकना कर ली हूँ। छोटा सा पेड़ा ले लेते हैं। इस तरह हम इसका गोल पेड़ा बना लेते हैं। इसी तरह हम सभी सूजी के आटे को हम पेड़ा बना लेते हैं। और साइड में मैं तेल रख दी हूँ गरम होने के लिए। तो तेल गरम हो गया है। सूजी का पेड़ा हम बनाते जाएंगे, गरम तेल में डालते जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं पेड़े को डाल देती हूँ गरम तेल में। सभी पेड़े को मैं डाल दी हूँ। इन सभी पेड़े को हमें सुनहरा होने तक के इसे फ्राई करना है फुल आंच पे। ये देखिए इस तरह इसका सुनहरा कलर हो गया है। तो इसे हम निकाल लेते हैं, इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। और चाशनी दोस्तों एक तार की चाशनी हो गया है। तो इसमें हम ये सूजी का पेड़ा डाल देते हैं। ये चाशनी का कलर दोस्तों इसलिए है, इसमें मैं एक चुटकी केसरी कलर डाल दी हूँ, तो इसलिए इसका चाशनी इस तरह ये दिख रहा है। ढककर इसे हम एक घंटे के लिए छोड़ देते हैं ताकि अच्छे से रस भर जाए। तो ये देखिए इसे मैं एक घंटे के लिए छोड़ दी थी। ये देखिए अच्छे से रस इसमें भर गया है। तो इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में।
और दोस्तों, जिसके मुंह में दांत भी नहीं रहेगा उन्हों भी इंजॉय करेंगे। इतना ये सॉफ्ट नरम बनकर तैयार होता है, मुंह में ही जाते ये घुल जाता है, बहुत टेस्टी बनता है। ऊपर से मैं पिस्ते से गार्निश कर दी हूँ। तो इस तरह दोस्तों एक कप सूजी से ढेर सारा पेड़ा मिठाई बनाए जो एकदम रस से भरा हुआ है। ये देखिए कितना ज़्यादा रस भर गया है ना, ये साइड से टूटने भी लगा है। तो मेरे तरीके से इस तरह suji ka peda बनाकर खाएं। इसी तरह नई नई वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe Karen, like Karen, share करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।